Hey everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि पाइथन की Unofficial Binaries क्या होती है। तो देखिए, इसका हम तब यूज़ करते हैं जब हमारा कोई भी मॉड्यूल इंस्टॉल नहीं हो रहा हो। फॉर एग्जांपल, अगर मैं pyaudio की बात करूँ तो देखिए यहाँ पे मैं अगर उसे इंस्टॉल करना चाहूँ तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ pip install pyaudio। लेकिन ये जो मॉड्यूल है ये हमें रिटर्न में एरर देगा। आप देखिए यहाँ पे मुझे एरर मिल चुकी है और ये हमारा जो मॉड्यूल है वो इंस्टॉल नहीं हुआ है। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, पाइथन की Unofficial Binaries या फिर लाइब्रेरीज बोल सकते हो आप उसे, उसका हम यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए ये काम करने के लिए क्या करना होगा, आपको यहाँ पे गूगल डॉट कॉम पे जाना है और यहाँ पे सिंपली लिखना है python unofficial libraries और यहाँ पे आपको सबसे पहली लिंक मिलेगी, उसे ओपन करना है। तो देखिए यहाँ पे आपको एक वेबसाइट मिलेगी। तो यहाँ पे काफ़ी सारे मॉड्यूल्स दिए हुए हैं, जिनमें से एक pyaudio भी है। और अगर आपको वैसे ही सेम एरर किसी और मॉड्यूल में आती है तो आप उसके लिए भी Unofficial बाइनरी ढूंढ सकते हो। और ये जो बाइनरी फाइल होती है उसे हम wheel फाइल भी कहते हैं, तो आप चाहे तो उसे wheel फाइल भी बोल सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैं pyaudio की wheel फाइल चाहिए, तो यहाँ पे मैं कंट्रोल प्लस एफ प्रेस करूँगा और यहाँ पे सिंपली टाइप करूँगा pyaudio। तो देखिए यहाँ पे मैं pyaudio मिल चुका है, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। अब आपको यहाँ पे क्या चेक करना होगा, अपने पाइथन का वर्जन। देखिए यहाँ पे बहुत सारे wheel files है, लेकिन इनमें से हमें सिर्फ एक ही चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ पे फिर से सीएमडी में आ जाएंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे पाइथन डैश डैश वर्जन। तो देखिए यहाँ पे मैं पाइथन का वर्जन मिल चुका है, जो कि मेरे पीसी में इंस्टॉलेड है, जो कि है 3.8.2। तो यहाँ पे हम देखेंगे 3.8 वाला वर्जन, और मेरी जो विंडोज़ है वो 64 बिट है, इसलिए मैंने यहाँ पे AMD 64 को चुना है। लेकिन अगर आप 32 बिट यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पे 32 बिट वाली डाउनलोड करेंगे। तो देखिए हमारा पाइथन वर्जन था 3.8 और विंडोज़ का आर्किटेक्चर है 64, इसलिए मैं ये फाइल डाउनलोड कर रहा हूँ। तो इस पर मैं सिंपली क्लिक करूँगा तो आप देखिए यहाँ पे हमारी जो फाइल है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुकी है और ये ख़त्म भी हो चुकी है। तो देखिए अब हमें सिंपली क्या करना है, मैं इस फोल्डर को ओपन करता हूँ और यहाँ पे इस नाम को यहाँ पे सिंपली कॉपी कर दूंगा। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अगेन सीएमडी में आ जाऊँगा और मुझे मूव करना है हमारे इस डाउनलोड वाले फोल्डर में। तो उसके लिए मुझे डायरेक्टरी चेंज करनी होगी। तो यहाँ पे मैं सिंपली लिखता हूँ सीडी फिर डाउनलोड्स और एंटर प्रेस करूँगा तो मैं यहाँ पे डाउनलोड्स फोल्डर में आ चुका हूँ। अब यहाँ पे मुझे सिंपली वही कमांड लगाना है, pip इंस्टॉल, फिर हमारी जो फाइल है उसका नाम। तो यहाँ पे हमारी जो फाइल है उसका नाम मैंने कॉपी किया था, तो इसे मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे सिंपली राइट क्लिक करूँगा और पेस्ट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मुझे पीछे whl भी लिखना होगा क्योंकि इसका एक्सटेंशन whl है। तो यहाँ पे अब मैं एंटर करूँगा और आप देखिए हमारी जो pyaudio है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। तो देखिए ये जो wheel files होती है उसका यूज़ आप किसी भी मॉड्यूल को इंस्टॉल करने के लिए कर सकते हो और उस मॉड्यूल को अपने प्रोग्राम में यूज़ कर सकते हो। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ आ चुका होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। And thank you for watching this video.